ब्रांच Personal loan apply कैसे करना है? देखिए, आपको प्ले स्टोर में ब्रांच ऐप मिलेगा, एक तरह से Loan app है। उसमें आपको अप्लाई कैसे करना है और लिमिट कैसे मिलेगी और इसमें चार्जेस क्या है। अभी देखिए, आपको उसमें 500 से लेके 10,000 या 50,000 भी Loan आपको देखने मिलेगा। उसमें आपको चार्जेस कितना लेना पड़ेगा और पेमेंट आपको कितना देना पड़ेगा, कितने ईएमआई के साथ, सारा डिटेल्स वीडियो में बताऊंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको प्ले स्टोर में जाना है, ब्रांच Personal loan इतना लिखना है तो इस तरह से हो जाएगा। आपको उसको डाउनलोड करके रखना है, लॉगिन करना है, बहुत आपका बहुत ही आसान है। पैन कार्ड, आधार कार्ड देना है, बैंक डिटेल्स देना है, आपको वहाँ लिमिट दिखाएगा इस तरह से। देखिए, मैं इससे तीन चार बार Loan ले चुका हूँ, ठीक है, इसको क्लोज भी कर चुका हूँ। देखिए, अभी यहाँ मुझे दस हज़ार का अमाउंट दिखा रहा है, पाँच सौ से स्टार्टिंग हो रहा है, ठीक है, पाँच सौ, हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार, ढाई हज़ार इस तरह से होगा। आपको दस हज़ार लास्ट मुझे दिखा रहा है, आपको ज़्यादा भी दिखा सकता होगा, लेकिन सिबिल पे इन डिपेंड करता है। पहले आपका सिबिल रिक्वायरमेंट होगा, बहुत ही कम सिक्स फिफ्टी भी होगा, आपको लिमिट मिल जाएगा। आपको ये, ये ध्यान रखना है कि आपको ढाई हज़ार मिल सकता है या पाँच हज़ार के अंदर मिल सकता है। जब आप उसको लेने के बाद टाइमली पेमेंट कर देते हो तो आपको Loan अमाउंट बढ़ते चले जाएगा। सब Loan app का इस तरह से टर्म एंड कंडीशन है, आप लेने के बाद टाइमली पेमेंट कर देते हो तो आपका लिमिट इंक्रीज होता रहेगा। हाँ, और एक चीज़ ध्यान रखना है, आपका सिबिल जब डाउन हो रहा है तो आप लिमिट क्लोज करने के बाद, जो भी Loan लेने के बाद क्लोज कर देते हो, दोबारा से अप्लाई करेंगे, वहाँ लिमिट बढ़ के दिखाएगा। जब अप्लाई करेंगे तो वहाँ आपको Loan नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका सिबिल डाउन जा रहा है। याद रखना है, जब सिबिल आपका डाउन जा रहा है, Loan क्लोज करने के बाद Loan दोबारा से नहीं मिलेगा, ठीक है। अभी चले आते हैं ब्रांच Personal loan में। जब Loan लेना चाहते हो उसमें आपको कितना ईएमआई भी Loan ले सकते हो और कितना पैसे अपने बैंक अकाउंट में मिलेगा और कितना पैसे आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। तो चलिए मुझे देख लेता हूँ, मुझे जो पैसे अभी मैं दस हज़ार का Loan दिखा रहा है, यहाँ पर प्रिंसिपल दिखा रहा है। अभी मैं दस हज़ार जब उठाना चाह रहा हूँ तो अकाउंट में पैसे अकाउंट में कितने मिलेगी, देखिए उसमें जैसे कंटिन्यू करूँगा, कंटिन्यू करने का यहाँ दस हज़ार दिखा रहा है। आपको देखिए Loan में क्लिक करना है। अभी देखिए चार मंथ का ईएमआई और टू मंथ का ईएमआई, इसके अंदर से आपको चूज करना है। अलग अलग इंटरेस्ट रेट है, आप जितने जल्दी आपको Loan क्लोज करोगे तो उतना कम चार्जेस देना पड़ेगा, ठीक है। अभी फोर मंथ में अप्लाई करता हूँ, वन ट्वेंटी डेज, उसमें दस डॉट में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ दिखा रहा था ग्यारह हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये देना पड़ेगा, ठीक है। दस हज़ार में ग्यारह हज़ार चौबीस रुपये दे सकते हो, लेकिन यहाँ दिखा रहा है आपको जीएसटी प्रोसेसिंग एक हज़ार इकसठ रुपये कट जाएगा। आपको दस हज़ार में एक हज़ार इकसठ रुपये कट जाएगा, आठ हज़ार नौ सौ thirty nine rupees bank account में मिलेगी। आपको पेमेंट करना है ग्यारह हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये। आप नीचे जो लिखा है व्यू डिटेल्स में क्लिक करेंगे। अभी देखिए यहाँ सारा डिटेल्स दिखा रहा है, कितना चार्जेस क्यों कट रहा है, प्रोसेसिंग फीस ले रहा है एट नाइन नाइन, और जीएसटी लग रहा है वन सिक्सटी टू। जो भी डिटेल्स कटेगा व्यू अकाउंट में देखोगे सारा डिटेल्स कट रहा है। आपको मैं रिक्वायरमेंट करूंगा, आपको ट्राई करना है कि आपको चार्जेस कितना कट रहा है। देखिए हर समय अलग अलग होता है, मेरा अलग दिखा रहा है, आपको भी अलग दिखा सकता होगा, लेकिन इसमें जब आप थ्री थाउजेंड या टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड लेंगे तो बहुत ही अच्छा रहता है, उसमें बहुत ही कम चार्जेस रहता है। लेकिन जितना बड़ा अमाउंट लेंगे उसमें बहुत ही चार्जेस है। देखिए मैं इसमें बहुत सारा Loan ले चुका हूँ, एग्रीमेंट में देख सकते हो।
अभी इसमें मैं जब दस हज़ार का अप्लाई करूँगा तो मुझे आठ हज़ार नौ सौ रुपये मेरे बैंक अकाउंट में मिलेगी और मुझे ग्यारह हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये पेमेंट करना पड़ेगा, मतलब कितना ज़्यादा चार्जेस देना पड़ेगा, और चार मंथ के लिए, ठीक है। जब आप एग्री करते हो तो ले सकते हो, ठीक है। लेने के लिए बहुत ही इंजॉय है। आप देखिए बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, उसमें कंटिन्यू करना है। बैंक डिटेल्स तो ऐड होगा, जब पहले अप्लाई जब करते हो बैंक डिटेल्स वेरीफाई करना है, करने के बाद पे नाउ में क्लिक करेंगे तो आपको इंस्टेंटली पैसे मिल जाता है। कभी कभी देखिए थोड़ा सा टाइम लेट हो सकता है, फाइव मिनट दस मिनट लेट हो सकता है। जब मान लीजिए आपका सिबिल डाउन जा रहा है तो वहाँ Loan अमाउंट दिखाएगा, जैसे अप्लाई विड्रॉल करेंगे तो वहाँ पर Loan बंद हो जाएगा, मतलब आपका एलिजिबल नहीं दिखाएगा क्योंकि आपका सिबिल डाउन जा रहा है, क्योंकि सब सिबिल पे डिपेंड है। जब भी आप Loan लेते हो, टाइमली पेमेंट करते हो तो सिबिल बढ़ते चला जाता है। जब आपका दूसरा कोई ऐप से Loan लेने के बाद उसका टाइमली पेमेंट नहीं करते हो या पेमेंट कहीं किए भी नहीं हो तो आपका सिबिल पे इफेक्ट पड़ेगा। जब दूसरे ऐप में वहाँ दस हज़ार या पाँच हज़ार जो भी Loan दिखा रहा है उसको जब विड्रॉल करना चाहते हो तो उसमें क्लिक करोगे तो आपका सारा प्रोसेस जाएगा। जैसे बैंक ट्रांसफर होने के लास्ट प्रोसेस में पैसे जैसे बैंक में विड्रॉल करना है, वहाँ जैसे आप क्लिक करोगे वहाँ दिखेगा नॉट एलिजिबल, इस तरह से लिखेगा क्योंकि आपका सिबिल डाउन जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से पैसे आपको विड्रॉल कर सकते हो। आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि आपका चार्जेस कितना कट रहा है और कितने बैंक अकाउंट में मिलेगी और आपको कितने महीने में आप कितना पैसे ज़्यादा देना पड़ेगा, ये चीज़ ध्यान रखना है। हर ऐप में अलग अलग प्रोसेस है और ये तो N B F C bank finance bank है, आपको पता होगा। मैं इससे तीन चार बार Loan भी ले चुका हूँ, लेकिन तीन चार हज़ार पाँच हज़ार के अंदर लोगे तो बहुत ही कम चार्जेस रहता है और कम आप पेमेंट भी करना पड़ता है, बहुत ही कम चार्जेस, ज़्यादा आप ज़्यादा पेमेंट करना पड़ता है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। ब्रांच Personal loan से जो भी आपका जो भी राय है, मतलब जो भी Loan लेने का जो भी प्रॉब्लम हुआ है या Loan पैसे मिला, जो भी प्रॉब्लम हुआ सारा कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब।